नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं India TV Speed News. आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी और अब वक्त हो गया है मौसम से जुड़ी 20 बड़ी खबरों को देखने का। आइए देखते हैं मौसम 20। Himachal Pradesh के बाद पंजाब में अब बाढ़ की आफत। राज्य के 7 जिलों में बाढ़ का कहर। हिमाचल के पोंग डैम का पानी पंजाब के होशियारपुर पहुंचा। करीब 2 दर्जन गांव बाढ़ की चपेट में। ब्यास नदी में उफान, गांव में 5 से 7 फीट तक भरा पानी। टांडा नेशनल हाईवे के किनारे पनाह लेने को मजबूर हुए लोग। होशियारपुर, रोपड़, तरनतारन, कपूरथला, अमृतसर, फिरोजपुर और गुरदासपुर बाढ़ की चपेट में। घरों में भी भरा पानी। गुरदासपुर में टूटा पुल, लोगों को आवाजाही में हो रही मुश्किल। Himachal Pradesh के सीएम सुखविंदर सुक्खू आज करेंगे दिल्ली का दौरा। केंद्र सरकार से आर्थिक मदद की गुहार लगा सकते हैं। Himachal Pradesh में बारिश और बाढ़ को सरकार ने स्टेट डिजास्टर घोषित किया। आपदा से करीब 10,000 करोड़ रुपए का नुकसान। Himachal Pradesh में 55 दिन में लैंडस्लाइड की 113 घटनाएं। बाढ़ और बारिश से 330 लोगों की हुई मौत। तबाही पर बोले सीएम सुक्खू, जान माल के नुकसान को कम करने पर जुटी सरकार। लैंडस्लाइड से शिमला की ऐतिहासिक इमारत में दरार। 1888 में हुआ था Indian Institute of Advance Studies का निर्माण। शिमला में लैंडस्लाइड के चलते लोगों में खौफ। निचले इलाकों में बसे लोगों को प्रशासन ने सुरक्षित जगहों पर शिफ्ट किया। शिमला शिफ्ट किए गए लोगों की परेशानी बढ़ी। पीड़ित लोगों का बयान, कहा शिमला में ऐसी स्थिति कभी नहीं देखी। मंडी में दिखा लैंडस्लाइड से तबाही का मंजर। 7 मील इलाके में फैला लैंडस्लाइड का मलबा। मंडी में 7 दिन से फंसे हैं बस और ट्रक। गांव वाले लंगर लगाकर कर रहे हैं यात्रियों और ड्राइवर्स के खाने का इंतजाम। जाम में फंसे सेबों से लदे दर्जनों ट्रक, सेब के खराब होने की आशंका। छत्तीसगढ़ सरकार ने हिमाचल को दी 11 करोड़ रुपए की मदद। राजस्थान सरकार ने 15 करोड़ देने का ऐलान किया। चमोली में भारी बारिश से उफनाई प्राणमती और पिंडार नदी, भारी नुकसान। कोटद्वार में भारी बारिश से उफनाई मालन नदी, जलस्तर बढ़ने से ट्रक फंसा। दिल्ली के बदरपुर इलाके में तेज बारिश, सड़कों पर भरा पानी, लोगों को हुई भारी परेशानी। दिल्ली में बाढ़ को लेकर एलजी और केजरीवाल में ठनी, लेटर लिखकर दिल्ली सरकार की खामियां बताई।